एक तो india की पॉपुलेशन ज़्यादा है और हर एक की डिमांड होगी कि वो एंड्रॉयड ना यूज़ करे, आईफोन यूज़ करे।
india एक बहुत बड़ी इकॉनमी है, वन पॉइंट फोर बिलियन पीपल हैं।
सबसे पहली चीज़ आती है कि india को चीज़ें निभाना और दूसरा उसका रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग होने की वजह से भी बहुत ज़्यादा इस चीज़ का मैटर है।
मेरे ख्याल से india की बढ़ती हुई आबादी की वजह से एक तो उनमें टैलेंट भी ज़्यादा है, उनमें स्किल्स भी ज़्यादा हैं।
इंडियंस को यू एस में भी देखेंगे तो वो सेकंड लार्जेस्ट पीपल हैं जो कि उनकी इकॉनमी को इम्प्रूव करने के लिए अपना इनपुट दे रहे हैं।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते एंड सत श्री अकाल viewers, I mehwish Naz with public reaction show और आज हम बात करेंगे ट्वेंटी ट्वेंटी टू के फर्स्ट क्वार्टर में मेड इन india के आईफोन्स की शिपमेंट की, जो कि वन मिलियन हो चुकी है। जब से मेड इन india पॉलिसी आई है, india एक्सपोर्ट्स के मैदान में बहुत तेज़ी से तरक्की कर रहा है और उनकी इंपोर्ट्स दिन ब दिन कम होती जा रही हैं, जो कि उनके जी डी पी और उनकी डेवलपमेंट में बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है। उनकी इकोनॉमी बढ़ती जा रही है, जबकि on another hand side Pakistan इस चीज़ में बहुत लैक कर रहा है। इस बारे में पाकिस्तानी अवाम की क्या राय है, वो क्या जानते हैं और क्या कहना चाहते हैं, हम जानते हैं पाकिस्तानी अवाम से। आपको क्या मालूम है नीचे बताएं कमेंट सेक्शन। ट्वेंटी ट्वेंटी two के फर्स्ट क्वार्टर में मेड इन india के आईफोन्स की जो शिपमेंट है वो वन मिलियन क्रॉस कर गई है। क्या कहेंगी india की इस बढ़ती एक्सपोर्ट की मार्केट को और मैन्युफैक्चरिंग उनकी बहुत तेज़ी से तरक्की कर रही है?
मेरे ख्याल में india एक बहुत बड़ी इकॉनमी है, वन पॉइंट फोर बिलियन पीपल हैं और उधर आपने देखा होगा कि जो जितनी भी यूनिकॉर्न कंपनीज़ हैं, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट हो गया, एडोबी हो गया, ठीक है, इनके जो सी ई ओज़ हैं वो सारे इंडियंस हैं, ठीक है, और इतनी बड़ी इकॉनमी है।
क्या रीज़न है कि india मैन्युफैक्चरिंग में इतना डेवलप होता जा रहा है और on another hand side if you see Pakistan तो कोई नाम ही नहीं है?
बेसिकली अगर हम लोग इसका सिर्फ रिलेशनशिप्स के तौर पे भी देखना शुरू करें तो uh, सबसे पहली चीज़ आती है कि india को चीज़ें निभाना और दूसरा उसका रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग होने की वजह से भी बहुत ज़्यादा इस चीज़ का मैटर है।
वो लोग अपने आप को प्रमोट करते हैं। अब आप देख रहे हैं गूगल के जो सी ई ओ हैं सुंदर पिचाई, ठीक है, india से हैं, ठीक है, वो अपने आप को प्रमोट करते हैं। और इवन आप इंडियंस को यू एस में भी देखेंगे तो वो सेकंड लार्जेस्ट पीपल हैं जो कि उनकी इकॉनमी को इम्प्रूव करने के लिए अपना इनपुट दे रहे हैं। तो ये चीज़ है कि इंडियंस जो हैं बहुत आगे हैं और वो अपनी कौम का सोचते हैं और अपने आ, मतलब हर लिहाज से वो अपनी इम्पोर्ट्स एक्सपोर्ट्स के हवाले से वो हमसे बहुत आगे हैं।
india वाले बेसिकली अपना जो आ, किसी भी चीज़ को प्रमोट करते हैं ना, उनके लोग आपस में उनकी यूनिटी की वजह से वो चीज़ें थोड़ा जो है स्टेबलाइज रहती हैं। यहाँ वाले लोग गुस्से में आके नुकसान तो कर देते हैं, लेकिन वो चीज़ें फिर उस तरह स्टेबलाइज नहीं हो सकती।
अगर हम बात करें उनकी एक्सपोर्ट्स की तो उनकी एक्सपोर्ट्स उनकी इंपोर्ट से बहुत ज़्यादा आगे जा रही हैं, जो कि उनके डेवलपमेंट, उनकी इकॉनमी, उनके जी डी पी में बहुत पॉजिटिव हाथ बढ़ा के उनको बहुत आगे लेके जा रही हैं। क्या रीज़न है?
बेसिकली अगर इसमें देखा जाए तो लाइक चाइना चाइना ने क्या किया था, चाइना का स्टार्ट ही इंपोर्टिंग था, उसने इंपोर्ट करना चीज़ें इंपोर्ट करना शुरू की थी। pakistan में अगर आप देखें बहुत सारी चीज़ें जो इंपोर्ट हो रही हैं, कहाँ से हो रही हैं? चाइना से हो रही हैं, क्योंकि चाइना डुप्लीकेट चीज़ें बनाता है और उसी तरह india भी उसी वे में चलना शुरू हुआ है। तो वो बहुत सारी चीज़ों को कॉपी करने के बाद उसका लेवल जो है वो इस वजह से भी अप जा रहा है। तो हम अगर इस चीज़ों पर देखें तो इवन के आईफोन्स भी देख लें तो उसमें भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो india में बन रही हैं। वो क्यों बन रही हैं? सिर्फ इसी वजह से कि रिलायबिलिटी बहुत अच्छी है, उनके रिलेशनशिप अच्छे हैं, इस वजह से, और थोड़ा उनको सेफ साइड मिल जाती है। यहाँ पे अगर हम बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हम लोगों को नेगेटिव वे में नहीं मिलेगा, थोड़ा सा उस चीज़ की पॉजिटिव वे में मिलेगा, थोड़ा सा हम लोगों को कॉन्ट्रीब्यूट या कह लें उसके रिलेशनशिप थोड़े स्ट्रॉन्ग होंगे। इस।
एक तो india की पॉपुलेशन ज़्यादा है और हर एक की डिमांड होगी कि वो एंड्रॉयड ना यूज़ करे, आईफोन यूज़ करे। तो एक तो पॉपुलेशन की वजह से और एक तो जैसे लोगों की ख्वाहिशात बढ़ गई हैं कि एंड्रॉयड की बजाय कि वो बेटर की तरफ आएँ, आईफोन यूज़ करें। तो मेरे ख्याल से तो यही ऑप्शन है ज़्यादा।
But why made in India?
May be वो चीप हों जो मेड इन india हैं, तो ये रीज़न भी है।
तरह देख रहे हैं india की मैन्युफैक्चरिंग को इतना तेज़ी से बढ़ते हुए और उनके एक्सपोर्ट्स जो हैं वो इम्पोर्ट से कई हद आगे चली गई और एक्सपोर्ट्स की मार्केट अगर हम देखें तो बहुत तेज़ी से तरक्की कर रही है।
आपने बिल्कुल सही कहा। तो उसकी एक मेन वजह ये है कि जो उनकी रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, और उनकी एक्सप्लेनेशन है, उनको पढ़ते साथ ही जो बाहर के ममालिक है वो उनसे चीज़ ले लेते हैं, उनको एक्सपेरिमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि उन्होंने बहुत अच्छे से प्रेजेंट किया होता है। और दूसरी बात यह है कि india की कम्युनिटी जो कि पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा है, ठीक है, जिसकी वजह से लोग वहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं और उनकी जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़ाया नहीं जाती।
देखें, सबसे पहले तो ये कि उनका जो आपने पॉपुलेशन का जो मेन फैक्टर है, ठीक है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो, लोग मेरा ख्याल कितने आपकी उनकी है one point one point four billion, ठीक है, वन पॉइंट फोर बिलियन जो है वो मतलब एक देखा जाए तो ऑलमोस्ट एक दुनिया का बहुत बड़ा पार्ट बनता है, ठीक है। कंपेयर हमारी भी मतलब इतनी कम नहीं है, लेकिन जो दूसरा फैक्टर ये आ जाता है कि आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, ठीक है, वहाँ पे जिस तरह कहा गया कि मार्शल लॉ नहीं कभी लगा, ठीक है, मार्शल लॉ नहीं लगा, pakistan में स्टेबिलिटी उस तरह से नहीं है, ठीक है, आपकी हर तीन साल चार साल बाद आपकी गवर्नमेंट चेंज हो जाती है, चेंज होती है और चेंज होती किस तरीके से, मेन बात ये है, ठीक है।
मैन्युफैक्चरिंग उनकी लाइक काफ़ी तेज़ है और उनकी पॉपुलेशन की वजह से भी लाइक लोग ख़रीदते हैं ज़्यादा फ़ोन, तो इसलिए वहाँ पे
क्या वजह है कि बाहर के मुल्क india में किसी भी बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्ट करना ज़्यादा पसंद करते हैं कंपैरेटिवली pakistan?
पॉपुलेशन।
हम बात करें बाकी कंट्रीज़ की तो वो लोग इन्वेस्ट करना pakistan में इतना पसंद नहीं करते जितना india में करते हैं। Why so?
मेरे ख्याल से india की बढ़ती हुई आबादी की वजह से एक तो उनमें टैलेंट भी ज़्यादा है, उनमें स्किल्स भी ज़्यादा हैं, तो that's why जो लोग हैं वो india में इन्वेस्ट करना ज़्यादा पसंद करते हैं।
अगर हम बात करें इंपोर्ट्स की तो उनकी इंपोर्ट्स कम हो रही हैं और एक्सपोर्ट्स बढ़ती जा रही हैं। मतलब वो लोग कर्ज के नीचे नहीं आना चाहते, वो ज़्यादा प्रोडक्ट्स भेजते हैं कंपैरेटिवली लेने के।
हाँ जी, आप देख लें उनको अभी भी जो अ, रशिया का जो सिचुएशन हुई है, ठीक है, उसमें इवन उन्होंने अपने नेशनल इंटरेस्ट को सामने रखा है और वो रशिया से ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, कम कीमत पे। अभी हम pakistan अभी गया था, इमरान खान जो गए थे, ठीक है, थर्टी परसेंट जो है उस पर कम रेट पे हमें मिल रहा था, लेकिन आ, मतलब जिस तरीके से सिचुएशन डेवलपमेंट हुई है, ठीक है, हम अपनी कौम के साथ उस तरह से मुखलिस नहीं है जितना वो लोग अपनी अपने नेशनल इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करते हैं। तो ये चीज़ है कि ये बहुत पॉजिटिविटी है। इवन इंडियंस, मैं जितना भी सुनता हूँ कि इंडियंस यू एस में रहते हुए आपस में एक दूसरे को बहुत सपोर्टिव होते हैं, और जो मतलब पाकिस्तानी हैं वो एक दूसरे की टांगें खींचते हैं, उनको मतलब लेग पुलिंग होती है, ये इस तरह की सिचुएशन होती है। बहरहाल ये है कि india एक बूमिंग इकोनॉमी है और आप यूनिकॉर्न बिलियन डॉलर कंपनीज जो हैं उनके सी ई ओज़ देख लें, क्यों उनको वो लगाते हैं। हालांकि अंग, मतलब अंग्रेज़ों के मुल्क यू एस में हैं वो कंपनीज, उनके सारे हेडक्वार्टर्स यू एस में हैं, लेकिन वो एक इंडियन को अपना सी ई ओ लगाना क्यों पसंद करते हैं? क्योंकि वो लोग आ, उनको इतना बिजनेस दे रहे हैं, ठीक है, उनके लिए मैन पावर भी सप्लाई कर रहे हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज भी दे रहे हैं, और हम जो हैं वो उस तरीके से उतना परवान नहीं चढ़ पा रहे, ऑल्दो मतलब हम कंपेरेबल ही नहीं है उस गेम में जिस गेम में वो हैं इस टाइम पे।
Why not Pakistan? Pakistan में क्या चीज़ कहाँ लैक कर रहा है pakistan?
Pakistan में टैलेंट तो है, लेकिन pakistan की एक जैसे कह लें कि एक रेपुटेशन और जो ट्रस्ट है वो थोड़ा सा ख़राब हो गया हुआ है दुनिया में, इस वजह से लोग इतना इन्वेस्ट नहीं कर रहे।
आपको क्या लगता है आने वाले टाइम में हम किस तरह उस चीज़ को इतना रिलायबल बना सकते हैं कि फॉरेन कंट्रीज़ हम हमारे pakistan में भी इन्वेस्ट करना पसंद करें?
रिलायबल बनाना पड़ेगा अपनी कंट्री को, तो ताकि जो बाकी मुल्कों के लोग हैं वो आके pakistan में इन्वेस्ट करें india के बजाय।
फॉरेन कंट्रीज़ जो हैं वो ज़्यादा पसंद करती हैं, ज़्यादा रिलाई करती हैं india पे इन्वेस्टमेंट करने के लिहाज से। तो आपको क्या लगता है कि क्या वजह है कि फॉरेन कंट्रीज़ वहाँ इन्वेस्ट करना ज़्यादा पसंद करती हैं कंपैरेटिवली pakistan?
देखिए, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो होती है ना, एफ डी आई, वो तब आती है जब आपके मुल्क में ना पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो, ठीक है, और जिस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होती, ठीक है, उस मुल्क को काम करने का मौका नहीं दिया जाता उसके जो सियासतदानों को। जिस तरह के अभी साढ़े तीन साल हुए हैं, ठीक है, इमरान खान को, और उसको किस तरीके से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए उतार दिया गया है। ये एक बहुत ही अजीब किस्म की सिचुएशन है। इसी वजह से हमारे मुल्क में आ, मतलब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, लेकिन उनके मुल्क में डेमोक्रेसी कैसे परवान चढ़ रही है, आज तक उधर कभी मार्शल लॉ नहीं लगा, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, दो party system, two party system है, ठीक है, लोग आते हैं, ठीक है, इलेक्शंस होते हैं इस तरह, तो इस वजह से लोग दूसरे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इस वजह से भी आती है उस मुल्क में कि वहाँ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है।
अगर अपनी कंप्यूटर की बुक देखें तो वो ऑलमोस्ट पंद्रह साल सोलह साल से वो चेंज नहीं हुई। उसमें वही सारी चीज़ें हैं जो पिछले पंद्रह साल से चल रही हैं। लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अगर हम देख लें तो वो वही चीज़ें चल रही हैं। हमारे इवन के टीचर्स बुक नहीं खोलते, वो बता देते हैं यार इस पेज नंबर पे ये चीज़ लिखी हुई है, क्योंकि उन्होंने वही चीज़ें पढ़ी हुई हैं। हम लोग उन चीज़ों को अपग्रेड नहीं करते।
क्या रीज़न है कि फॉरेन कंट्रीज़ pakistan में इन्वेस्ट करने से घबराती हैं और india में वो लोग बेधड़क होकर इन्वेस्ट कर देते हैं क्योंकि उनको पता होता है प्रॉफिट आएगा ही आएगा?
एक तो pakistan में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, जिसकी वजह से pakistan का मुल्क का अमन ख़राब हुआ हुआ है। और जो india में है वो टेक्नोलॉजी की तरफ ज़्यादा रुझान है pakistan की बजाय। और pakistan में एजुकेशनल चेंजेस नहीं आ रहे, जैसे कोई पंद्रह साल पहले जो निसाब में जो कुछ पढ़ा जा रहा था, एकेडमिक सिलेबस था जो हमारा, अब भी वही पढ़ा जा रहा है। तो एक तो उसको चेंज करना चाहिए, ज़्यादा टेक्नोलॉजी की तरफ जाना चाहिए ताकि जो pakistan की जो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट है वो बेटर हो।
तो टेक्नोलॉजी है india में, वो india उसमें बहुत इन्वेस्ट कर रहा है, ठीक है, उसके उस हिसाब से कि I T जो है उनकी pakistan की निस्बत तो खैर बहुत ही ज़्यादा बेहतर है, pakistan में उस तरह से नहीं है, ठीक है। मुख्तलिफ फैक्टर्स को ऐसे मर्ज किया है कि जिसकी वजह से वो बहुत आगे जा रहे हैं। मतलब आप आप इवन मैं कुछ नॉलेज रखता हूँ स्पोर्ट्स का, तो मैं उसकी बेस पे अगर आपका उसमें ले आऊँ तो वो ये कि आप आ, pakistan की लीग्स को देखें, pakistan की लीग्स मतलब देख लें आप, pakistan उस तरह से कंपेयर करें तो वो मेरा ख्याल
ब्रांडिंग का वो लेवल ही मीट नहीं कर पाते।
ब्रांडिंग का वो लेवल नहीं है। दूसरी वजह से ये कि आप आपने मूवीज़ भी देखी होंगी, ठीक है, साउथ एशियन पे साउथ एशियंस पे जब बात होती है तो मेनली किस चीज़ का नाम आता है कि india, india pakistan तो कहीं स्टैंड भी नहीं करता, बांग्लादेश तो खैर फिर भी थोड़ा सा पीछे आ जाता है उस तरह से, श्रीलंका। तो india pakistan, एक तो india ओवरशैडो कर रहा है मेरा ख्याल pakistan को, इस वजह से कि एक pakistan उसी रीजन में होने की वजह से के बावजूद वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है उनका।
अच्छा, और अगर हम इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट की बात करें तो एक्सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं india की। जैसे चाइना की थी पहले, चाइना टॉप पे था ऑल ओवर the world, अब india भी उसके मुकाबले में आ रहा है, जबकि pakistan आज भी एक्सपोर्ट्स में वहीं खड़ा और इम्पोर्ट बढ़ रही है हमारी। क्या रीज़न है?
india टेक्नोलॉजी का ज़्यादा यूज़ कर रहा है, ज़्यादा दिमाग यूज़ कर रहे हैं अपना और डिफरेंट इनोवेशंस लेके आ रहे हैं अपनी टेक्नोलॉजी में चाइना की वजह से, और इसलिए उनकी एक्सपोर्ट भी ज़्यादा हो रही है।
चाइना को कॉपी करते हैं, तो हम किसी को नहीं देख रहे, हम कहाँ खड़े हुए हैं?
चाइना को कॉपी कर रहे हैं। आ, pakistan थोड़ा सा लेज़ी है, लेज़ी कह लें आप, और इनके अपने ही दूसरे मसले नहीं ख़त्म होते कि ये अपनी टेक्नोलॉजी की तरफ <laughs> ज़्यादा तवज्जो दें।
Okay viewers, as you guys have seen कि हमने लिए पाकिस्तानी अवाम से जवाब और देखिए उनके रिएक्शन से उनको क्या लगता है India made in India iPhones जो हैं वो इतनी तेज़ी से उनकी शिपमेंट हो रही है, इतनी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है india में, एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं और इंपोर्ट्स कम हो रहे हैं, जो कि india की जी डी पी और इकोनॉमी में बहुत बड़ी डेवलपमेंट का ज़रिया बन रहा है। इस बारे में पाकिस्तानी अवाम क्या जानती थी, आप लोगों ने सुना और देखा। इसके साथ साथ आज की वीडियो से मुझे इजाज़त। फर्दर वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।